Hello friends, welcome back in Jeevan Education. एक बार फिर से आप सबका स्वागत है G1 Education के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और हम डिस्कस कर रहे थे mp cho, C R P F, E S I C, NORCET के रिगार्डिंग इम्पोर्टेंट सेशन, और उसके अंदर अभी तक हमने डिस्कस कर चुके हैं, अभी तक हमने डिस्कस कर लिए हैं इसके 20 सेशन, और आज हम डिस्कस करने वाले हैं इसका ट्वेंटी फर्स्ट सेशन, यानी कि यानी 21 नंबर वा सेशन अपन, अ, डिस्कस करने वाले हैं। और लास्ट सेशन में हमने immunity के बारे में डिस्कस किया था, और इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे vaccine और vaccination के रिगार्डिंग, यानी कौन-कौन सी vaccine होती हैं, लाइव vaccine, किल्ड vaccine, ये सारी जो vaccine के रिगार्डिंग जितने भी क्वेश्चंस आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स और अदर, अ, सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, उन सभी क्वेश्चंस के बारे में डिटेल से हम डिस्कस करने वाले हैं। यानी आज का ये सेशन हमारा vaccine पर डिपेंड है, यानी vaccine के बारे में जो, जो भी क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में पूछा जाता है सारा कुछ अपन डिस्कस करने वाले हैं। तो फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, और चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो चैनल को subscribe कर दीजिए, जिससे आगे भी जो फर्दर अपन क्लासेस चलती है डेली अप टू डेट आपको क्लास मिल रही है, और जो भी लेटेस्ट अपडेट आता है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप उसको ईजिली देख सके। आज के सेशन में हम कवर करेंगे vaccine को, और कौन-कौन सी vaccine होती है, उनके टाइप्स हैं, कैसे वो बनाई जाती हैं, कैसे वो इंट्रोड्यूस होती हैं, सारा कुछ अपन डिस्कस करने वाले हैं आज के सेशन में। तो फटाफट से लाइक और शेयर कर दीजिए और चलते हैं आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। फटाफट से लाइक और शेयर कर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज के अपने सेशन को। और आज के इस सेशन में हम पढ़ने वाले हैं vaccine के रिगार्डिंग। और लास्ट सेशन आपने नहीं देखा तो उनको ज़रूर देखें, क्योंकि वो देख लेंगे आप तो ये vaccine भी इजीली आपको समझ आ जाएगा। और इजीली इसके अंदर जो भी क्वेश्चंस होंगे अपन डिस्कस करेंगे, कुछ ट्रिक वगैरह अपन इसके अंदर देखेंगे और उनको याद करने की कोशिश करेंगे। तो लास्ट तक बने रहना है, स्किप नहीं करना है, पूरा देखना है शुरू से एंड तक। सारे क्वेश्चन जो इससे बनते हैं वो आपको बताए जाएंगे, कैसे क्वेश्चन बनते हैं, कहाँ से कौन सा क्वेश्चन आपको याद रखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। आज के सेशन में अपन पढ़ने वाले हैं vaccine के रिगार्डिंग। और सबसे फर्स्ट वन आपको याद रखना है vaccine. Vaccine क्या है, ठीक है। सबसे फर्स्ट वन आपको याद रखना है vaccine. Vaccine क्या है, एक्चुअली में जो vaccine का मीन है वो क्या है। तो vaccine का मीनिंग आपको याद रखना है। Vaccine क्या है, आर्टिफिशियल एक्टिव एक्वायर्ड immunity है। अपन ने पढ़ा था और कल मैंने आपको इस जो लास्ट क्लास थी उसके अंदर बताया था कि जो vaccine है वो क्या है, आर्टिफिशियल एक्टिव एक्वायर्ड और immunity क्या है। क्वेश्चन आ जाता है vaccine के रिगार्डिंग, ऑप्शन में आपको ढूंढना है कि ये क्या है, आर्टिफिशियल है, एक्टिव है और एक्वायर्ड है और immunity है। दोनों आपको ये सारा डिटेल याद रखना है, फुल फॉर्म आपको याद रखना है। Vaccine के रिगार्डिंग आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है और आपको भूलना नहीं है। मैंने लास्ट क्लास के अंदर भी बार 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 ये बोल रहा था मैं आपसे कि vaccination है जो किस टाइप की immunity प्रोवाइड करता है, that is artificial, active, acquired और immunity. नाम से मैं निकाल लीजिएगा आप, थ्री ए और आई याद रखें, थ्री ए कह सकते हैं आप। नॉर्मली आप कहें याद रखने के लिए कोशिश करें, इसको ज़्यादा याद नहीं रहता है तो जो vaccine है वो थ्री ए सिंबल से आप याद रख सकते हैं। छोटा सा ट्रिक है जो कि मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, याद रखने की कोशिश कीजिएगा कि थ्री ए सिंबल से आप vaccine को याद रख सकते हैं कि vaccine किस टाइप की immunity देती है, दैट इज थ्री ए या ट्रिपल ए आप याद रखें, ठीक है, थ्री ए या ट्रिपल याद रखें। थ्री ए और ट्रिपल ए का मीन्स क्या है वो मैं आपको बताना चाहूँगा, मैंने आपको अभी बताया। Three A means one A is artificial, one A is artificial, second A is active, third is acquired, third is acquired, ठीक है। और ये तीनों क्या है, एक टाइप की immunity है, दैट इज ट्रिपल ए से आप याद रखें कि vaccine क्या है, that is triple A means artificial, active, acquired immunity that provided by the vaccine. याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मार्क बना लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, नोटबुक साथ में रखिए ताकि नोट भी आप करते रहे। तो सबसे फर्स्ट वन जो एमसीक्यूज याद किया आपने, जो क्वेश्चंस बनता है एग्जाम में वो यही बनता है कि vaccine क्या है, vaccine किस टाइप की immunity प्रोवाइड करती है, दैट प्रोवाइड करती है artificial, active, acquired immunity. First question आपसे यहीं से याद रखना है, vaccine के रिगार्डिंग फर्स्ट क्वेश्चन आपको यहीं से याद रखना है कि जो vaccine है किस टाइप की immunity आपको प्रोवाइड करती है, that is artificial, active, acquired immunity provide करती है। आई थिंक फर्स्ट क्वेश्चन आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन हैं और काफ़ी बार एग्जाम में पूछा भी है, ठीक है। अब अपन बात करते हैं टाइप ऑफ vaccine. Vaccine का मीन्स आपको समझ आ गया, vaccine किस टाइप की immunity प्रोवाइड करती है आपको समझ आ गया। उसके बाद अपन टा-, इसके टाइप्स की बात करते हैं तो टाइप्स मोस्टली जो vaccine हैं उसको दो टाइप में अपन क्लासीफाई करते हैं, that is first one killed vaccine और सेकंड वन लाइव vaccine, या लाइव vaccine या किल्ड vaccine, कैसे भी आप याद रखें। दोनों आपसे पूछा जाता है कि कितने टाइप्स में क्लासीफाइड किया है, दैट इज लाइव vaccine और दैट इज किल्ड vaccine, और दोनों के एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं। अभी ट्रिक की सहायता से अपन उनको याद करेंगे।
तो ये आपसे पूछे जा सकते हैं, यानी टाइप आपसे पूछे जा सकते हैं, याद रखने हैं। अभी ट्रिक की सहायता से आपको याद करवाने की कोशिश करेंगे। और I think जो एक बार देख लेगा इस वीडियो को, इस क्लास को, इसके रिगार्डिंग जो भी क्वेश्चंस आएगा उसका कभी भी गलत नहीं हो जाएगा। एक बार में आपको ये याद रखने रह जाएगी, इसलिए मैं बार बार चीज़ें को एक बार से दो दो बार तीन बार रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपको क्लास के टाइमिंग में ही ये याद रह जाए। तो अभी तक अपन बात की है vaccine किस टाइप की immunity प्रोवाइड करता है और vaccine के टाइप क्या है। तो vaccine के टाइप मैंने आपको बताया। नॉर्मली अपन कहते हैं कॉमनली यदि टाइप की अपन बात करें तो दो टाइप्स की vaccine प्रेजेंट रहती हैं, दो टाइप की vaccine होती हैं। कौन कौन सी? लाइव vaccine और किल्ड vaccine. कौन कौन सी? लाइव vaccine और किल्ड vaccine, दो टाइप की vaccine आपके सामने हैं। अब इनको बारी बारी से वन बाय वन अपन डिस्कस करते हैं। फर्स्ट वन, पहले इनका इंट्रोडक्शन लेते हैं। लाइव vaccine क्या होती है, दैट इज सामने लिखा हुआ है live vaccine, that is live micro organism है जो कि इंट्रोड्यूस करवाए जाते हैं। यानी vaccine के अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म कैसे होते हैं, लाइव होते हैं, किल नहीं होते हैं। और ऐसी vaccine को बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस कराए जाते हैं, यानी live organism, live micro organism body के अंदर इंट्रोड्यूस करवाए जाते हैं, जो कि अपने इम्यून सिस्टम के साथ कोऑर्डिनेट करके अपनी बॉडी को immunity प्रोवाइड करता है। याद रहे, लाइव vaccine नाम से भी निकल रहा है, live bacteria, live virus, live micro organism सभी आ गए उसके अंदर। लाइव माइक्रो ऑर्गेनिज्म को बॉडी के अंदर एंटर करवाते हैं और एंटर करवाने के बाद वो ऑर्गेनिज्म बॉडी के अंदर immunity यानी एंटीबॉडीज बनाते हैं। That is this type of vaccine is live vaccine, यानी लाइव माइक्रो ऑर्गेनिज्म को बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया जाता है और वो immunity का निर्माण करते हैं, दैट इज लाइव vaccine. याद रहे, इसके अंदर एग्जाम्पल की यदि अपन बात करें, एग्जाम्पल की यदि अपन बात करें तो opv जो होता है, opv सॉरी opv जानते हो opv को आप, oral polio vaccine, OPV, oral sorry OPV, oral polio vaccine. Next अपन बात करें तो bcg vaccine, bcg vaccine. Next अपन बात करें तो bcg vaccine के बाद नेक्स्ट अपन बात करें तो मम्स के रिगार्डिंग आपने देखी होगी। उसके अलावा रूबेला vaccine, रूबेला vaccine, ये सारे vaccine हैं जो लाइव vaccine के एग्जाम्पल हैं। अभी एग्जाम्पल डिटेल से अपन आगे देखेंगे, अभी केवल इंट्रोडक्शन अपन देख रहे हैं तो आपको समझ आ गया होगा लाइव vaccine क्या होती हैं। तो ऐसे vaccine जिसके अंदर या फिर ऐसे vaccine जिसके अंदर क्या होते हैं, लाइव माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं और लाइव माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस कराए जाते हैं और वो लाइव ऑर्गेनिज्म ही बॉडी के अंदर immunity का निर्माण करते हैं। That type of vaccine is live vaccine. I think समझ आ गया होगा। आगे अपन बात करते हैं नेक्स्ट टाइप की vaccine, that killed vaccine. That killed vaccine और किल्ड vaccine क्या होती है वो आप याद रखें। किल्ड vaccine नाम से मीनिंग निकल रहा है कि कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसके अंदर होते हैं, यानी किल, यानी पहले क्या करते हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसके अगेंस्ट सेंसिटिविटी रखते हैं उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को लेते हैं, किल करते हैं, किल करने के बाद vaccine बनाते हैं, देन इंट्रोड्यूस करते हैं बॉडी के अंदर। That type of vaccine is killed vaccine. नाम से मीनिंग निकल रहा हुआ है दोनों का, नाम से आप याद रख सकते हैं। इसके अंदर यदि अपन एग्जाम्पल की बात करें, इसके अंदर यदि अपन एग्जाम्पल की बात करें तो हिपेटाइटिस जो vaccine है, हेपेटाइटिस बी vaccine जो आपने देखा है वो किल्ड टाइप का vaccine है। उसके अलावा इन्फ्लुएंजा जो होती है, इन्फ्लुएंजा वो भी किल्ड टाइप का vaccine है। रेबीज vaccine है वो भी किल्ड टाइप का vaccine है। उसके अलावा आपने सुना होगा जापानीज एंसेफेलाइटिस, जापानीज एंसेफेलाइटिस आपने सुना होगा, दैट इज किल्ड vaccine. याद रहे, एग्जाम्पल आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। अभी अपन डिटेल्स इनके बारे में डिस्कस करेंगे, कौन कौन लाइव है, कौन कौन किल है, दोनों के डिफरेंस अपन देखेंगे। फिर आपको ये ऑटोमेटिकली याद रहना स्टार्ट हो जाएंगे और कंसंट्रेशन के साथ याद रखें, इससे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलने ही वाला है, ये समझ के लीजिए। ठीक है, तो यहाँ तक आपने इंट्रोडक्शन के बात की। अब लाइव vaccine के रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट अपन डिस्कस करते हैं जो भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, और वो याद रखिए आप, क्वेश्चन यहाँ से भी एग्जाम में पूछा हुआ है तो भूलना नहीं है, ये बिल्कुल आप भूलना नहीं है। इसके रिगार्डिंग भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो इसके रिगार्डिंग, किसके रिगार्डिंग अपन बात कर रहे हैं, लाइव vaccine के रिगार्डिंग अपन बात कर रहे हैं। और लाइव vaccine के रिगार्डिंग आप देखिए कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आपको किस तरीके से ये याद रखने हैं, भूलना नहीं है। सारे क्वेश्चंस आपके लिए एग्जाम में मिलेंगे, आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे और आपको इनको सही करना है, गलत नहीं करना है। तो इसके अंदर फर्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है, क्या पॉइंट है, बहुत ही अच्छा पॉइंट आपके सामने है, never be given during pregnancy, यानी लाइव vaccine को प्रेगनेंसी के दौरान कभी भी नहीं देना चाहिए। ठीक है, याद रहे लाइव vaccine को प्रेगनेंसी के दौरान कभी भी नहीं दिया जाता है, आप याद रहे, आपको याद रखना है लाइव vaccine को प्रेगनेंसी के दौरान, यानी कि never be given during pregnancy. कौन से vaccine को नहीं देना जा, देना चाहिए, लाइव vaccine को नहीं देना चाहिए। तो क्वेश्चन यहाँ से एग्जाम्पल आपसे पूछा जा सकता है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, which type of vaccine is contraindicated in pregnancy? That is your answer is live vaccine is contraindicated in the pregnancy because its effect is teratogenic effect. और टेराटोजेनिक इफेक्ट आई थिंक आप पढ़ चुके हैं, आपने पढ़ा होगा, फार्मेकोलॉजी के अंदर पढ़ा होगा। टेराटोजेनिक जेनिक इफेक्ट मीन्स ऐसे ड्रग, ऐसी ड्रग या ऐसे vaccine या फिर ऐसे एजेंट या फिर ऐसा केमिकल सब्सटेंस जो कि प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस करके फीटस के अंदर चले जाते हैं और फीटस के अंदर साइड इफेक्ट काफ़ी सारे टेरेटोजेनिक इफेक्ट है जो कि शो करते हैं। That drug is teratogenic drug और live vaccine is teratogenic drug या टेरेटोजेनिक vaccine अपन कह सकते हैं। तो याद रखें प्रेगनेंसी के दौरान लाइव vaccine को नहीं दिया जाता है। उसके बाद इसके अंदर से नेक्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट, ये पॉइंट आपको याद रखना है, भूलना नहीं है कि प्रेगनेंसी के दौरान कौन से टाइप की vaccine है जो कि कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होती है, एग्जाम में पूछा हुआ है, याद रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की अपन बात करते हैं। तो यहाँ पर सेम पॉइंट लिखा हुआ है, नेवर गिवन इन इम्यूनोसप्रेशन, यानी इम्यूनोसप्रेशन कोई पर्सन हो रहा है, लाइक किसी पर्सन के अंदर एचआईवी है, किसी पर्सन के अंदर ल्यूकेमिया है, या फिर कोई पर्सन है कॉर्टिकोस्टेरॉइड थेरेपी पर है, या फिर किसी पर्सन के अंदर रेडियोथेरेपी चल रही है, तो ये सारे यदि हैं किसी पर्सन के साथ, जैसे कि वो एचआईवी है, ल्यूकेमिया किसी पर्सन को है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड थेरेपी पर है, या रेडियो रेडिएशन थेरेपी पर भी थेरेपी पर वो है, तब भी उसको लाइव vaccine नहीं देना है। तब भी उसको क्या करना है, लाइव vaccine है नहीं देना है, क्योंकि ये उनके अंदर भी साइड इफेक्ट कर सकती है, ये उनके अंदर भी कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होती हैं। याद रहे, क्वेश्चंस भी एग्जाम में आपसे पूछा हुआ है, तो इस क्वेश्चन को भी आपको गलत नहीं करना है, याद रखना है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन आगे बात करते हैं, इसी के अंदर लाइव vaccine के अंदर ही अपन बात करते हैं। तो ये क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछा हुआ है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Same live vaccine should be given between four week gap या वन मंथ गैप, क्वेश्चन पूछा हुआ है अभी रिसेंटली Rajasthan CHO के अंदर पूछा हुआ है, यही क्वेश्चन mp cho के अंदर पूछा है, और यही क्वेश्चन अदर जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में एम्स, ईएसआईसी इनके अंदर भी ये क्वेश्चन पूछा हुआ है रिपीटेडली। तो आपको याद रखना है कि जैसे कि सेम ड्रग है, लाइक आप, आप समझ के चले opv आपके पास है, opv, opv that is कैसी लाइव, कैसी vaccine है, लाइव vaccine है, तो opv लाइव vaccine है, तो इसकी जो दो डोज अपन दे देंगे, दो डोज अपन देंगे, सपोज वन डोज आपने दी और सेकंड डोज आप देने वाले हैं, तो इनके बीच के अंदर, इनके बीच में यानी इनके मध्य जो ये इंटरवेल है, इनके बीच का जो इंटरवेल है, गैप है, वो एटलीस्ट फोर वीक तो होना ही चाहिए। कितना? फोर वीक तो वो होना ही चाहिए। कितना होना चाहिए? फोर वीक वो होना चाहिए, या फिर अपन कह सकते हैं वन मंथ होना चाहिए। तो आपको याद रखना है, अभी रिसेंटली ये Rajasthan CHO के अंदर क्वेश्चन इस तरीके से पूछा था कि एक लेडी है जो कि फोर वीक पर आती है आपके पास और आप उसको टीटी का फर्स्ट डोज है दे देते हैं, यानी टेटनस टॉक्सोइड का फर्स्ट डोज उसको आप लगा देते हैं, उसके बाद वो आपके पास आती है एट मंथ के बाद, उसके बाद आपके पास आती है एट मंथ पर। अब आपका क्या डिसीजन रहेगा कि आप उसको vaccine लगाएंगे या vaccine नहीं लगाएंगे। तो इस कंडीशन में जो इसका राइट आंसर है वो आप vaccine लगाएंगे। क्यों लगाएंगे? क्योंकि गैप कितना होना चाहिए, एटलीस्ट फोर वीक का गैप ही होना चाहिए। अगर फोर वीक से कम गैप है तो vaccine नहीं लगाना है, फोर वीक से ज़्यादा है या फोर वीक है तो अपन उसको vaccine लगा देते हैं। तो ये क्वेश्चंस भी आपको याद रखना है। अभी रिसेंटली Rajasthan cho के अंदर भी ऐसा क्वेश्चन पूछा है और आगे भी ये पूछने को मिलेगा, तो याद रहे कम से कम आपको दो vaccine सेम vaccine है तो कम से कम आपको फोर वीक का उसके अंदर गैप देना होगा, फोर वीक का गैप देना होता है। जैसे कि आप सबको पता है प्रेगनेंसी के अंदर टिटनस टॉक्सोइड जो टीटी का इंजेक्शन लगाते हैं, टीटी का vaccine लगाते हैं, तो एक तो अपन एट जैसे ही डिटेक्शन हो जाता है तो लगा देते हैं, उसके बाद अपन वन मंथ बाद उसको लगाते हैं। आप सबको पता है, और नहीं पता है तो आगे अपन फर्दर इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सारे vaccine, सारे जितने भी vaccine होते हैं सारे के बारे में अपन डिस्कस करेंगे। BCG, OPV, measles, mumps, rubella, सारे vaccine के बारे में अपन डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो कंटिन्यू बने रहे हर सेशन में आप हमारे साथ। अब यहाँ तक आपने देख लिया लाइव vaccine के रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स अपन ने देखे। फर्स्ट वन की प्रेगनेंसी में नहीं देते, सेकंड वन इम्यूनोसप्रेशन है यदि कोई पर्सन, यानी उसके अंदर एचआईवी है, ल्यूकेमिया है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड थेरेपी पर भी थेरेपी पर है या रेडिएशन थेरेपी पर है, तब भी उसको लाइव vaccine नहीं देते हैं। और सेम डोज के बीच में, यानी सेम vaccine है तो उनके दो डोज के बीच में एटलीस्ट फोर वीक का गैप होना चाहिए, यानी वन मंथ का गैप उनके बीच में होना चाहिए। अब बात करते हैं इनके एग्जाम्पल की। लाइव vaccine के एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, तो लाइव vaccine के अंदर आप याद रखें, लाइव vaccine के अंदर bcg लाइव vaccine है, that then opv live vaccine है, then mmr live vaccine है। mmr क्या, मीजल्स, मम्स, रूबेला तीनों ही लाइव vaccine है। नेक्स्ट है येलो फीवर लाइव vaccine है, टाइफॉइड लाइव vaccine है, varicella live vaccine live vaccine है, उसके अलावा रोटा वायरस और कोलेरा, उसके अलावा चिकन पॉक्स, ठीक है, चिकन पॉक्स के अगेंस्ट जो अपन vaccine देते हैं वो भी लाइव vaccine है। तो ये सारे जो एग्जाम्पल है आपको लाइव vaccine के एग्जाम्पल है, ये आपको याद रखना है। इनमें से क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है कि नीचे जो आपको ऑप्शन दिए हैं, फॉलोइंग ऑप्शन जो आपको दिए हैं उनमें से कौन सा लाइव vaccine का एग्जाम्पल है, तो उसके रिगार्डिंग आपको ये सारे एग्जाम्पल्स याद रखने हैं। और क्वेश्चन एक्सेप्शन भी से भी पूछा जा सकता है कि जो नीचे ऑप्शन आपको दिए हैं उनमें से कौन सा लाइव vaccine नहीं है, तो वैसे भी आपको याद रखना है। तो लाइव vaccine के एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं, कौन कौन से एग्जाम्पल है, bcg, opv, mmr, तीनों को आप एक साथ याद रखें, मीजल्स, मम्स और rubella. Next one yellow fever, typhoid, varicella और रोटा वायरस और cholera virus, cholera vaccine, then cholera vaccine के बाद विब्रियो कोलेरी जो होता है, कोलेरा vaccine के बाद चिकन पॉक्स के रिगार्डिंग हो सकता है, और अदर अदर भी इसके काफ़ी सारे हैं vaccine, बट मोस्टली आपको यही याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम में यही इनके रिगार्डिंग ही आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो यही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ तक आप याद रखें। बाकी आगे अपन चलते हैं, यहाँ तक है उम्मीद कि आप सबको समझ आ गया होगा, और यहाँ तक आप सबको अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दिए, शेयर कर दिए क्लास को, ताकि बाकी अदर लोग भी इनको देख पाए।
और आगे अपनी स्टडी को कंटिन्यू बनाए रखें। चलिए आगे चलते हैं और यहाँ पर आप इसकी कुछ ट्रिक बनाना चाहें तो ट्रिक आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, कोई सी भी ट्रिक बना लीजिएगा। जैसे कि बॉयज़ आप बना सकते हैं, बॉयज़ BOY, बॉयज़ से आप याद रखें, बी से बी से bcg, ओ से opv, वाई से येलो फीवर, ठीक है। इस तरीके से आप इनकी रिगार्डिंग आप ट्रिक बना सकते हैं, आप इजीली याद करने के लिए आपके हिसाब से कोई सी भी ट्रिक आप इसके अंदर सूटेबल रख सकते हैं, ठीक है। अदर आपको याद रखना है ये सारे vaccine के नाम, ये लाइव vaccine अपन ने पढ़े हैं। अब आगे चलते हैं अपन नेक्स्ट टाइप पढ़ते हैं किल्ड vaccine, और किल्ड vaccine के रिगार्डिंग भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है तो वो भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट अपन पढ़ रहे हैं किल्ड vaccine, और किल्ड vaccine के एग्जाम्पल, किल्ड vaccine के रिगार्डिंग आपको मैंने बताया किल्ड vaccine कैसी होती है कि इनमें किल्ड माइक्रो ऑर्गेनिज्म को इंट्रोड्यूस करवाया जाता है, यानी किल्ड vaccine होती हैं। एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं, एग्जाम्पल्स के रिगार्डिंग एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा हुआ है। फर्स्ट वन एग्जाम्पल आप याद रखें influenza, that type of killed vaccine. Hepatitis B, hepatitis B, उसके अलावा पर्टुसिस जिसको हुपिंग कफ कहते हैं, आप सबको पता है हुपिंग कफ, ठीक है। उसके अलावा प्लेग है, टाइफॉइड फीवर है और इसको एंटेरिक फीवर भी कहते हैं, याद रखें enteric fever. Next Japanese encephalitis, next polio, और पोलियो के अंदर कौन सा पोलियो, किल्ड vaccine है, यानी इनएक्टिवेटेड पोलियो vaccine, याद रखें। क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा हुआ है कि which type of vaccine is killed vaccine, आपको opv भी ऑप्शन में मिलेगा और आईपीवी भी ऑप्शन में मिल सकता है। तो opv और आईपीवी दोनों ही पोलियो vaccine है, डायरेक्टली पोलियो vaccine नहीं देकर इनमें से दोनों में से आपको ऑप्शन में मिल सकता है, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। ओरल जो पोलियो vaccine होती है that type of live vaccine, oral polio vaccine होती है that type of live vaccine, but जो इनएक्टिवेटेड पोलियो vaccine है that is a killed type of vaccine, ठीक है, याद रखें किल्ड टाइप ऑफ vaccine. कौन सी vaccine, आईपीवी, यानी inactivated polio vaccine, that type of killed vaccine. दोनों के बीच में आपको डिफरेंस याद रखना है और आगे से ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है तो आपको याद रखना है। और इसके रिगार्डिंग आप सबको पता है, आपने सबने एग्जाम दिए होंगे। एग्जाम्पल के रिगार्डिंग आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि following which, which type of vaccine is live vaccine. Live vaccine का एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं सारे, और किल्ड vaccine के एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं सारे। क्वेश्चंस आपके लिए एग्जाम में पूछा जा सकता है तो भूलना नहीं है। और यहाँ तक आई थिंक आप सबको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है मोस्ट एडमिनिस्टर्ड एससी और आईएम रूट, यानी किल्ड vaccine को मोस्टली अपन एससी रूट और आईएम रूट से इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं, और लाइव vaccine को अपन ओरली भी इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं, ये आपको याद रखना है। बट इसकी रिगार्डिंग अभी क्वेश्चंस एग्जाम में नहीं पूछे गए, गए हुए हैं कि किल्ड vaccine को किस रूट से देते हैं, लाइव vaccine को किस रूट से देते हैं। हाँ, ऐसा है कि vaccine का पर्टिकुलरली नाम दे दिया जाता है और पूछ लिया जाता है कि कौन से रूट से देते हैं, वो अपन आगे फर्दर डिस्कस करेंगे। जैसे bcg का आपसे एग्जाम में पूछा हुआ है, bcg को किस रूट से देते हैं, आप सबको पता है इंट्राडर्मल रूट से देते हैं।
पोलियो vaccine को किस रूट से देते हैं आप सबको पता है, ओरल टू ड्रॉप्स देते हैं, आप सबको पता है। उसके अलावा रोटा वायरस का आपसे एग्जाम में पूछा हुआ है, तो रोटा वायरस का भी एग्जाम्पल में और लास्ट सेशन में अपन ने डिस्कस किया था। तो ये सारे आपसे पूछे जा सकते हैं, बट फिक्स ऐसे, ऐसे मतलब कि ऐसे नहीं पूछा हुआ है अभी तक क्वेश्चन कि लाइव vaccine को किस रूट से देते हैं और किल्ड vaccine को किस रूट से देते हैं, अभी तक ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछा है। पर्टिकुलरली कोई एग्जाम्पल देंगे एज इट इज़, कोई एक आपको एग्जैक्ट vaccine का नाम बताएंगे, जैसे bcg का बता दिया, opv का बता दिया, यानी पोलियो vaccine का बता दिया, रोटा वायरस का बता दिया, और अदर एग्जांपल्स आपको दे दिया जाएगा कि ये किस रूट से दी जाती है, कितना डोज ये देते हैं, और फर्दर आगे अपन डिस्कस करेंगे सभी vaccine के रिगार्डिंग, ठीक है। और यहाँ तक आपको सबको समझ आ गया होगा। अब थोड़ा सा इनके बीच में अपन डिफरेंशिएट कर लेते हैं कि लाइव vaccine और किल्ड vaccine के बीच के अंदर, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है वो अपन डिस्कस कर लेते हैं। तो some difference between live vaccine and killed vaccine, इनके बारे में अपन देखते हैं। तो इसके अंदर सीधे सीधे एग्जाम्पल, सीधे सीधे आपको डिफरेंस याद रखने हैं, इजी इजी है कि जो लाइव vaccine है वो मोर इफेक्टिव होते हैं। लाइव vaccine है जो कि मोर इफेक्टिव होते हैं, लाइव vaccine को देते हैं तो कि ज़्यादा इफेक्टिव, ज़्यादा इफेक्ट वो देते हैं। उसके अलावा किल्ड vaccine है लेस इफेक्टिव है। याद रखें इफेक्ट के बारे में आपसे पूछा जाए तो ज़्यादा इफेक्टिव कौन है, that is live vaccine. Come effective कौन है, that is killed vaccine. Next question आपसे पूछा जा सकता है कि लाइव vaccine है जिसको अपन इंट्रोड्यूस कराते हैं तो ये प्रोलोंग vaccination है, प्रोलोंग immunity प्रोवाइड करते हैं, यानी लॉन्ग ड्यूरेबल अपन कह सकते हैं, लॉन्ग ड्यूरेबल ये होती है, ठीक है। यानी इसका ड्यूरेशन ज़्यादा होता है, यानी एक बार vaccine आपने लगाया तो इसका ड्यूरेशन है प्रोलोंग्ड होता है, लंबे टाइम तक ये immunity प्रोवाइड करती हैं। लेकिन किल्ड vaccine ऐसा नहीं करती है, लेस ड्यूरेबल होती है। दोनों में कंपेयर अपन कर रहे हैं, डिफरेंस देख रहे हैं, तो ये लॉन्ग ड्यूरेबल होती है और ये लेस ड्यूरेबल होती है। और थर्ड अपन डिफरेंस की बात करें तो लाइव vaccine प्रोड्यूस आईजीजी और आईजीए, दोनों याद रखें। लाइव vaccine क्या क्या प्रोड्यूस करती है, कौन सी एंटीबॉडी प्रोड्यूस करती है, दैट आईजीजी प्रोड्यूस करती है और आईजीए प्रोड्यूस करती है, याद रहे। और इन दोनों के बीच में मैंने डिफरेंस आपको बताया था लास्ट सेशन के अंदर कि आईजीजी हैं जो कि प्लेसेंटा क्रॉस करके आपको फिटस को मिलती हैं और आईजीए हैं जो कि ब्रेस्ट फीडिंग के थ्रू मिलती हैं, ठीक है। तो ये अपने लास्ट क्लास के अंदर देखा था। और जो किल्ड vaccine है वो केवल और केवल ओनली प्रोड्यूस आईजीजी, ठीक है, यानी केवल और केवल कौन सी immunity प्रोवाइड करती है, ओनली ओनली क्या प्रोवाइड करती है, आईजीजी प्रोवाइड करती है। तो ये डिफरेंस अपन ने देखा लाइव vaccine के बीच में और किल्ड vaccine के बीच में क्या डिफरेंस होता है, एक्चुअली डिफरेंस अपन ने इसके अंदर देखा। दोनों के बीच में डिफरेंस से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है कि प्रोलोंग्ड vaccine, प्रोलोंग्ड ड्यूरेबल कौन सी होती है, दैट इज लाइव vaccine, और लेस ड्यूरेबल कौन सी होती है, दैट इज़ किल्ड vaccine, ठीक है। और लाइव vaccine और किल्ड vaccine के एग्जाम्पल्स तो आपको याद रखने ही रखने हैं, उनको तो आपको भूलना ही नहीं है, क्योंकि वो एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं और directly as it is exam में पूछे हुए हैं। अपन इस सेशन के बाद इनके रिगार्डिंग एमसीक्यू सोल्व करेंगे तो वहाँ पर आपको मैं बताऊंगा कि हमने कहाँ पर ये पढ़े थे, किस तरीके से आपको इनको सोल्व करना है। आगे चलते हैं, इन डिफरेंस के बाद अपन डिस्कर, डिस्कस करते हैं सब टाइप ऑफ vaccine, यानी vaccine को आगे और क्लासीफाइड किया हुआ है। जैसा कि मैंने कहा था लास्ट अभी थोड़ी देर पहले कि मेनली और मोस्ट कॉमनली अपन देखें तो vaccine को दो टाइप से क्लासीफाई किया है, लेकिन यदि आगे उनका सब टाइप देखें तो सब टाइप से आगे उनको अलग-अलग क्लासिफिकेशन दिया हुआ है, अलग-अलग क्लासिफिकेशन आपको याद रखना है। तो सब टाइप अपन डिस्कस करते हैं और सब टाइप के अंदर सबसे फर्स्ट वन अपना टाइप है, सब टाइप के अंदर फर्स्ट वन अपना टाइप है, फर्स्ट वन अपना टाइप है that is toxoid vaccine, that is toxoid vaccine. और टॉक्सोइड vaccine के अंदर आप सबको पता है टिटनस टॉक्सोइड बोला जाता है, डिप्थीरिया है वो भी टॉक्सोइड होता है। याद रहे बैक्टीरियल vaccine इसके अंदर मोस्टली आते हैं। क्या आते हैं? टॉक्सोइड के अंदर बैक्टीरियल vaccine मोस्टली आते हैं। और इस बैक्टीरियल vaccine के अंदर भी अपन देखें तो एग्जाम्पल की बात करें तो डिप्थीरिया और टिटनस टॉक्सोइड, इन दोनों को मोस्टली अपन रखा रखते हैं। क्या होता है टॉक्सोइड वो आपको मैं बताऊं कि ये बैक्टीरिया के थ्रू जनरेट करवाई जाती हैं, बैक्टीरिया के थ्रू जनरेट करवाई जाती है। कैसे जनरेट करवाई जाती है वो आपको याद रखना है। बैक्टीरिया है, जैसे कि ये बैक्टीरिया है आपके पास, डिप्थीरिया बैक्टीरिया है, इससे प्रोड्यूस करवाई जाती है। इससे पहले क्या प्राप्त किया जाता है? एक्सोटॉक्सिन प्राप्त किया जाता है। कैसा? एक्सोटॉक्सिन्स प्राप्त किया जाता है। उसके बाद उसका डिटॉक्सिफिकेशन करवाया जाता है। डिटॉक्सिफिकेशन के रिजल्टेंट जो अपने को रिजल्ट मिलता है दैट इज vaccine होती है। ठीक है, समझ में आया? टिटनस या टिटेनी जो है या डिप्थीरिया जो है, अपन एक एग्जांपल की बात करके चले तो डिप्थीरिया जो बैक्टीरिया है आपने पढ़ा होगा, डिप्थीरिया के अंदर से आपको एक्सोटोसिन वो प्राप्त करते हैं, यानी एक्सोटोसिन, एक्सोटॉक्सिन उससे अपन लेते हैं, हाँ, निकालते हैं और एक्सोटॉक्सिन का फिर वापस से डिटॉक्सिफिकेशन करते हैं और उसके रिजल्टेंट जो अपने को फाउंड होता है दैट इज vaccine. और that type of vaccine is toxoid vaccine, that type of vaccine is toxoid vaccine, याद रहे, भूलना नहीं है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि टॉक्सोइड vaccine का एग्जांपल है दैट इज नॉर्मली अपन बेसिकली दो एग्जांपल्स याद रखते हैं, डिप्थीरिया और टिटनस टॉक्सोइड, याद रहे। चलिए आगे चलते हैं, अपन नेक्स्ट सब टाइप की बात करें तो नेक्स्ट सब टाइप है आपका, नेक्स्ट सब टाइप है आपका सेकंड सब टाइप है रिकम्बाइंड या, या फिर कह सकते हैं रिकॉम्बिनेंट vaccine. क्या? रिकॉम्बिनेंट vaccine, और रिकॉम्बिनेंट नाम से मीनिंग निकल रहा है रिकॉम्बिनेशन, यानी कह सकते हैं डीएनए जो टेक्नोलॉजी है उसके रिजल्टेंट जो vaccine बनाई जाती हैं that type of vaccine is recombinant vaccine. Examples की आप बात करें तो हेपेटाइटिस बी रिकॉम्बिनेंट vaccine और H P V H P V means human papilloma virus जो कि सर्वाइकल कैंसर कोज करता है। आप सबको पता है, आप सबने पढ़ा होगा। तो ये vaccine है ह्यूमन पेपिलोमा वायरस vaccine जो कि डीएनए टेक्निक के थ्रू बनाई जाती हैं। I think समझ आ गया होगा। आगे चलते अपन नेक्स्ट vaccine के बारे में डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट सब टाइप के बारे में अपन डिस्कस करते हैं, दैट इज पॉलीसेकेराइड या फिर कॉन्जुगेटेड vaccine. पॉलीसेकेराइड और कॉन्जुगेटेड vaccine, और पॉलीसेकेराइड और कॉन्जुगेटेड vaccine मीन्स एग्जांपल्स की आप याद रखें, एग्जांपल्स आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है तो एग्जांपल आप याद रखें। न्यूमोकोकल vaccine यानी पीसीवी, अभी रिसेंटली ऐड हुआ है ये न्यूमोकोकल vaccine आप याद रखें, या फिर मेनिंगोकोकल vaccine, एमसीवी, पीसीवी और एमसीवी दोनों आप याद रखें। ये कौन से टाइप की vaccine है, दैट पॉलीसेकेराइड टाइप की vaccine है या कॉन्जुगेटेड vaccine है। कैसे प्राप्त की जाती है, कैसे ये अपने को मिलती है, लाइक आपके पास ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म है और आप सबको पता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म ये आपने सेल वॉल पढ़ी होगी, साइटोलॉजी जो आपने पढ़ी होगी फर्स्ट ईयर के अंदर, सेल्स के बारे में पढ़ा होगा, तो आप सबको पता है सेल वॉल जो बनी रहती है वो पॉलीसेकेराइड्स की बनी हुई होती है, और पॉलीसेकेराइड यानी सेल की सेल वॉल से पॉलीसेकेराइड के थ्रू ही आप vaccine जनरेट करवाते हैं, यानी पॉलीसेकेराइड जो होती है उसी से ही vaccine बनाई जाती हैं, इसीलिए इसको पॉलीसेकेराइड vaccine कहा जाता है। याद रहे क्वेश्चंस, याद रहे, भूलना नहीं है। पीसीवी और एमसीवी किस टाइप की vaccine है एग्जाम में पूछा जाता है, तो पॉलीसेकेराइड टाइप की vaccine है या कंजुगेटेड, कौन से टाइप की, कॉन्जुगेटेड vaccine है। याद रहे सब टाइप अपन पढ़ रहे हैं और अभी तक हमने तीन इसके सब टाइप पढ़ लिए हैं। नेक्स्ट सब टाइप अपन पढ़ते हैं, तब के पढ़ने के लिए आगे बढ़ते हैं अपन। वीडियो को, क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि अदर फ्रेंड्स को भी ये अवेलेबल हो सके और वो भी इसके रिगार्डिंग पढ़ सके। चलिए नेक्स्ट अपन पढ़ रहे हैं फोर्थ टाइप। नेक्स्ट अपन पढ़ रहे हैं फोर्थ टाइप। सब टाइप अपन पढ़ रहे हैं vaccine के टाइप पढ़े अपन ने live vaccine, killed vaccine, then अपन उनके सब टाइप्स पढ़ रहे हैं और सब टाइप के अंदर सब टाइप के अंदर अपन ने तीन टाइप्स अपन ने पढ़ ली है। फर्स्ट वन टॉक्सोइड vaccine पढ़ा, सेकंड वन रिकॉम्बिनेंट vaccine पढ़ा, थर्ड वन पढ़ा अपन ने पॉलीसेकेराइड या कंजुगेटेड vaccine, और फोर्थ टाइप अपन पढ़ रहे हैं कंबाइंड vaccine. फोर्थ टाइप अपन पढ़ रहे हैं कंबाइंड vaccine, और कंबाइंड vaccine के रिगार्डिंग आप सबको पता होगा डीपीटी, डीटी और पेंटावेलेंट। मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं डीपीटी, डीटी और पेंटावेलेंट। ठीक है, दोनों तीनों आपको एग्जाम्पल्स याद रखने हैं। ठीक है, देखो नाम से मीनिंग निकल रहा है यहाँ पर combined vaccine. Combined vaccine means एक या एक से ज़्यादा vaccine को कंबाइंड करके एक साथ इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। जैसे कि डीपीटी है तो डीपीटी के अंदर क्या क्या है आप सबको पता है। डीपीटी के अंदर क्या क्या है आप सबको पता है। डीपीटी के अंदर डिप्थीरिया है, D for diphtheria, P for pertussis और टी फॉर टिटनस टॉक्सोइड। ठीक है, तीनों के बारे में आपको पता है, डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टिटनोइस ठीक है, टेटनस टॉक्सोइड आपको याद होगा। वहीं पर डीटी का डिप्थीरिया और टेटनस टॉक्सोइड। वहीं पर पेंटावेलेंट की अपन बात करें, वहीं पर पेंटावेलेंट की बात करें तो पेंटावेलेंट मीन्स पाँच vaccine इसके अंदर होती है। पेंटा मीन्स पाँच vaccine इसके अंदर होती हैं। पाँच के अंदर कौन कौन सी होती हैं? तीन तो ये होगी डीपीटी, डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टेटनस टॉक्सोइड, और फोर्थ होती है हेपेटाइटिस बी, और फिफ्थ होती है हिब vaccine. हिब vaccine यानी पाँच vaccine आपस में कंबाइंड होकर इंट्रोड्यूस करवाई जाती हैं। That type of vaccine is combined vaccine. I think clear हो गया होगा। कंबाइंड मीन्स नाम से मीनिंग निकल रहा है कि कंबाइंड vaccine यानी कि दो या ज़्यादा, एक या ज़्यादा vaccine को कंबाइंड फॉर्म में इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। That type of vaccine is combined vaccine. I think आप सबको समझ आ गया होगा। आगे अपन डिस्कस करते हैं next type of vaccine, next type, next sub type अपन डिस्कस करते हैं। और नेक्स्ट सब टाइप डिस्कस करने के लिए आप सबको बताएँ, अपन बात कर रहे हैं फिफ्थ टाइप ऑफ vaccine, और फिफ्थ टाइप ऑफ vaccine है पॉलीवैलेंट vaccine. देखो पॉलीवैलेंट vaccine तो जैसे अपने कंबाइंड vaccine पढ़ी सेम वैसे ही है ये है, लेकिन उसके अंदर तो पॉली जो अपन ने पढ़ा है जस्ट इसके पहले कंबाइंड vaccine, उसके अंदर तो सारे vaccine अलग अलग टाइप की थी और उनको सारे को एक साथ कंबाइंड करके दी जाती थे, यानी सारे vaccine अलग अलग थी और तीनों को कंबाइंड करके एक फॉर्म बनाई जाती थी और उसको एक साथ इंट्रोड्यूस कराया जाता था। That type of vaccine is combined vaccine. But अभी अपन डिस्कस कर रहे हैं पॉलीवैलेंट vaccine. तो पॉलीवैलेंट मीन्स पॉली तो है, मतलब पॉली यानी कि ज़्यादा तो है, लेकिन सेम टाइप के एजेंट उसके अंदर होते हैं। लेकिन क्या है, सेम टाइप के एजेंट उसके अंदर होते हैं। जैसे कि अपन बात करें, लिखा हुआ है यहाँ पर प्रिवेंशन फ्रॉम सिंगल डिजीज, किसी सिंगल डिजीज के अगेंस्ट एस vaccine दी जाती है, जबकि अपन ने कंबाइंड vaccine के लिए अलग अलग थी, डिप्थीरिया थी, पर्टुसिस था, टिटनस था, तीन था ना, लेकिन इसके अंदर सेम टाइप की डिजीज को प्रिवेंट करने के लिए ये दी जाती है। But has all type of strain और एंटीजन इन माइक्रो ऑर्गेनिज्म, यानी ऑल टाइप के ऑर्गेनिज्म उसके अंदर होते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल आपके सामने है, देखिए एग्जाम्पल्स आपके सामने हैं। आपने पोलियो की बात करते हैं, पोलियो वायरस की अपन बात करते हैं, पोलियो जो vaccine आपको दी जाती है, पोलियो vaccine की वायरस की यदि अपन बात करें तो पोलियो जो वायरस है उसकी तीन, बेसिकली तीन स्ट्रेन होती है, फर्स्ट स्ट्रेन, सेकंड स्ट्रेन और थर्ड स्ट्रेन। तो फर्स्ट स्ट्रेन और सेकंड स्ट्रेन और थर्ड स्ट्रेन होती है, लेकिन अपन vaccine कौन सी देते हैं, एक vaccine देते हैं जिसको पॉलीवैलेंट vaccine कहते हैं, और वो तीनों स्ट्रेन के अगेंस्ट काम कर लेती है, तीनों स्ट्रेन के अगेंस्ट वो काम कर लेती है। बट है क्या, सिंगल डिजीज के अगेंस्ट दे रहे हैं और सिंगल टाइप की vaccine इसके अंदर है, सेम vaccine है बट सिंगल टाइप की है, यानी एक ही vaccine से अपन प्रिवेंट कर देंगे एक से ज़्यादा, लेकिन सेम माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कारण से वो होती है। तो देखिए यहाँ पर जो जो टू vaccine है पोलियो वायरस के अंदर जो टू है ये इंडिया से इरेडिकेटेड हो चुकी है, लेकिन अभी जो vaccine आप देते हैं, अभी तक जो vaccine अभी आप हम vaccine देते हैं तो फर्स्ट और सेकंड टाइप की, फर्स्ट और थर्ड टाइप की vaccine देते हैं, यानी बाईवेलेंट vaccine अपन देते हैं। कौन सी vaccine देते हैं? बाईवेलेंट vaccine देते हैं, फर्स्ट टाइप और थर्ड टाइप की देते हैं, जो कि इंडिया में मोस्ट कॉमनली अभी मिलते हैं और इसी टाइप की vaccine अभी इंट्रोड्यूस करवाई जाती है। तो पॉलीवेलेंट vaccine मीन्स कह सकते हैं सेम टाइप के एजेंट होते हैं, यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म सेम होते हैं और उसके अगेंस्ट आप क्या करते हैं, vaccine इंट्रोड्यूस करते हैं। और आई थिंक यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। अब आगे चलते हैं अपन नेक्स्ट टाइप पर, और नेक्स्ट टाइप है आपके पास कॉन्जुगेटेड vaccine. ठीक है, सॉरी कॉन्जुगेटेड अपन ने पढ़ लिया है, एडजुएंट vaccine कॉन्जुगेटेड अपन ने पहले पढ़ लिया है। अब पढ़ते हैं अपन एडजुएंट vaccine और एड्सॉर्ब्ड vaccine, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। नेक्स्ट टाइप अपन पढ़ रहे हैं एडजुएंट या एड्सॉर्ब्ड vaccine, और एडजुएंट और एड्सॉर्ब्ड vaccine के अंदर आप याद रखें, देखिए यहाँ पर मीनिंग निकल रहा है एड्सॉर्ब्ड, यानी इसके अंदर एडजुएंट ऐड करते हैं, यानी vaccine के अंदर एडजुएंट ऐड करते हैं। अब कौन सा एडजुएंट ऐड करते हैं वो आपको याद रखना है, कौन सा कौन सा एडजुएंट याद करते हैं, ऐड करते हैं, तो आपको याद रखना है एल्यूमिनियम, और एल्यूमिनियम के साथ दो कंपोनेंट ऐड करते हैं, कौन कौन से, एक तो फॉस्फेट, एल्यूमिनियम फॉस्फेट, और दूसरा एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड ऐड करते हैं। और इसके एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं, एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं डिप्थीरिया, टिटनस टॉक्सॉइड और डीपीटी, हेपेटाइटिस बी और ह्यूमन पेपिलोमा वायरस। ये आपको एग्जाम्पल्स याद रखने हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपकी एग्जाम्स के रिगार्डिंग, तो एग्जाम्पल्स आप याद रखें। कौन सा एडजुएंट ऐड करते हैं, तो एल्यूमिनियम फॉस्फेट और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड ऐड करते हैं एडजुएंट के रूप में, याद रहे, भूलना नहीं है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चंस आपके लिए। आगे चलते हैं अपन नेक्स्ट टाइप के vaccine के बारे में अपन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट टाइप के vaccine का जो सब टाइप अपन पढ़ रहे हैं, और सब टाइप के अंदर अपने वन बाय वन अभी तक पढ़े, और नेक्स्ट टाइप का अपन एडजुएंट सॉरी नेक्स्ट टाइप का vaccine पढ़ने वाले हैं। तो नेक्स्ट टाइप का vaccine अपन पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपको याद रखें जो एडजुएंट अपन मिलाते हैं vaccine के लिए वो क्यों मिलाते हैं वो आप याद रखें। Why to add aluminium adjuvant, यानी एल्यूमिनियम एडजुएंट क्यों मिलाया जाता है, तो उसका रीजन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, याद रहे क्यों मिलाया जाता है, क्योंकि जो एडजुएंट अपन मिलाते हैं वो इंक्रीज कर देता है इम्यूनो सेंसिटिविटी को, यानी जो vaccine आप दे रहे हो उस vaccine की पावर को वो बढ़ा देते हैं, अपनी लैंग्वेज में कहें तो जो vaccine आप दे रहे हैं उसकी vaccine यानी इम्यूनोजेनेसिस या इम्यूनोजेनिसिटी जो होती है उसको वो बढ़ा देते हैं, इसीलिए एडजुएंट के रूप में एमोन एडजुएंट के रूप में अमोनियम एडजुएंट उसके अंदर ऐड करते हैं। याद रहे क्वेश्चंस भूलना नहीं है। आगे चलते हैं अपन नेक्स्ट टाइप पढ़ते हैं, और नेक्स्ट टाइप आपके सामने है सेवेंथ नंबर, और सेवेंथ नंबर के अंदर आप याद रखें antibiotic containing vaccine, antibiotic containing vaccine काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी देखिए नाम से मीनिंग निकल रहा है, vaccine तो है लेकिन उसके अंदर एंटीबायोटिक भी है, यानी एंटीबायोटिक कंटेनिंग vaccine उसके अंदर होती हैं। तो उसके अंदर एग्जांपल्स आप याद रखें mmr और आईपीवी, इनएक्टिव पोलियो vaccine जिसको साक vaccine अपन कहते हैं, याद रहे।
और इसके अंदर एंटीबायोटिक कौन सी होती है वो आपसे एग्जाम में पूछा हुआ है और ये क्वेश्चन पूछा हुआ भी है एग्जाम में, कौन सी एंटीबायोटिक होती है या एंटीबायोटिक कंटेनिंग vaccine के अंदर कौन सी एंटीबायोटिक होती है, that your answer is neomycin. याद रहे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भूलना नहीं है। नियोमाइसिन यानी एंटीबायोटिक कंटेनिंग vaccine के अंदर कौन सी एंटीबायोटिक होती है, that is neomycin is your answer. याद रहे क्वेश्चंस आपके एग्जाम के रिगार्डिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको भूलना नहीं है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, याद रहे। उसके अलावा एक की पॉइंट आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके सामने हैं कि always check the sensitivity to neomycin, यानी नियोमाइसिन है जो कि सेंसिटिव होता है, तो जब भी इसको इंट्रोड्यूस करवाते हैं तो इसके पहले पर्सन के अंदर या जो भी पेशेंट हैं या जिसके अंदर भी आप इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं इस टाइप की vaccine, तो पहले उसके अंदर नियोमाइसिन के अगेंस्ट सेंसिटिविटी है या नहीं है वो चेक कर लेते हैं। तो ये आपको क्वेश्चंस याद रखना है कि always check the sensitivity to to neomycin. याद रहे क्वेश्चंस आगे से एग्जाम में आपके पूछा जा सकता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट टाइप के बारे में अपन डिस्कस करते हैं। और नेक्स्ट टाइप आपके सामने है फ्रीज ड्राइड vaccine. कौन सा vaccine? फ्रीज ड्राइड vaccine, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फ्रीज ड्राइड vaccine यानी पाउडर इन फॉर्म में ये हो सकती है, ठीक है, पाउडर इन फॉर्म में ये होती है फ्रीज और ड्राइड। देखिए नाम से मीनिंग निकल रहा है, फ्रीज है और ड्राई है। ड्राई मीन्स पाउडर फॉर्म में होती है, जैसे कि आप सबको पता है। bcg vaccine है जो भी पाउडर फॉर्म में होती है, मीजल्स है, येलो फीवर है, रोटा वायरस है, ये लिक्विड भी हो सकती है और ड्राइड फॉर्म भी हो सकती है। रोटा वायरस दोनों फॉर्म में अवेलेबल है, लिक्विड भी और ड्राइड फॉर्म में। जापानीज एंसेफेलाइटिस है, ये सारे क्या है, फ्रीज ड्राइड vaccine से एग्जाम्पल्स आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो वो आप याद रखें। उसके अलावा आपको याद रखना है कि इन vaccine को जैसे ही अपन डिजोल्व करते हैं, आप सबको पता है डिजोल्व करना पड़ता है, जब कोई vaccine है पाउडर इन फॉर्म में है तो उसको डिजोल्व करना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि vaccine को डिजोल्व करने के बाद, जैसे एग्जांपल पूछ लिया आपको bcg vaccine है, उसको एक बार आपने डिजोल्व कर लिया तो कितने हावर के अंदर, कितने टाइम के अंदर आपको उसको यूज करना है। अगर उस टाइम में आपको यूज नहीं किया गया, उस टाइमिंग में वो यूज नहीं की गई, तो फिर उसको डिस्कार्ड करना पड़ेगा, क्योंकि अब उसको यूज नहीं कर सकते, ठीक है। तो याद रहे bcg, मीजल्स, येलो फीवर और रोटा वायरस, इनके इनके अगेंस्ट जो vaccine देते हैं उनको एक बार डिजोल्व करने के बाद फोर हावर यानी चार घंटे के अंदर अंदर यूज करना होता है। इसीलिए आपने देखा होगा vaccination रूम में आप गए होंगे, कभी ड्यूटी की होगी, तो vaccine के लिए एक पर्टिकुलर शेड्यूल बनाया हुआ रहता है। आपने आंगनबाड़ी वर्कर को भी देखा होगा, वहाँ पर भी जो vaccine लगाए जाते हैं वो एक डेट फिक्स किए हुए रहते हैं, एक डेट फिक्स किए हुए रहते हैं और उसी डेट को सारी लेडीज़ को बुलाया जाता है कि इस डेट को आपको vaccine लगेगा और आपको आना है। वो इसीलिए कि वो डिजोल्व कर लेते हैं उस vaccine को, फिर उस उसके जो डेट फिक्स कर रखी है उसी डेट पर वो vaccine को लगाते हैं। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो आज एक लेडी आ रही है, फिर परसों एक लेडी आ रही है, फिर दो दिन बाद एक लेडी आ रही है, तो कहाँ तक वो डिजोल्व करेंगे, पूरा वेस्टेज जाता है, इसलिए वो फिक्स करके रखते हैं डेट, ठीक है, याद रहे। उसके अलावा जो जापानीज एंसेफेलाइटिस है ये दो घंटे के अंदर अंदर काम में लेनी होती है, यानी जापानीज एंसेफेलाइटिस को आपने डिजोल्व किया तो फिर वो दो घंटे के अंदर यूज करनी होती है, अदरवाइज फिर उसको डिस्कार्ड करना पड़ता है, उसको यूज नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो याद रखिए BCG, measles, yellow fever, rota virus इनको डिजोल्व करने के बाद विद इन फोर आवर यूज करना होता है और जापानीज एंसेफेलाइटिस को विद इन टू आवर यूज करना होता है। उसके अलावा आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनके लिए जो डाइल्यूएंट यूज करते हैं, इनके लिए जो डाइल्यूएंट यानी डिजोल्व करने के लिए यूज करते हैं that is phosphate buffer use करते हैं। कौन सा बफर यूज करते हैं? फॉस्फेट बफर यूज करते हैं। आगे अपन फर्दर इसके बारे में और डिटेल से डिस्कस करेंगे, तो यहाँ तक अभी तक इतना याद रखिए क्या यूज करते हैं, फॉस्फेट बफर इनके लिए यूज करते हैं, ठीक है, याद रहे। फोर फोर आवर के विद इन इनको यूज करते हैं और जापानीज एंसेफेलाइटिस को टू आवर विद इन इनको यूज किया जाना होता है, अदरवाइज ये खराब हो जाती है और इनको वापस अपन इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते, तो डेट फिक्स करके रखते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ तक आई थिंक आपको समझ आ गया होगा और यहाँ तक समझ आने के बाद आगे अपन डिस्कस करते हैं और नेक्स्ट इनके बारे में डिस्कस करते हैं। और लास्ट टाइप अपना vaccine का है, लास्ट टाइप अपना सब टाइप है vaccine का, that is freezer vaccine, direct contact with ice और फ्रीज, ठीक है। अपन ने इसके जस्ट पहले अपन थोड़ी देर पहले अपन ने पढ़ा फ्रीज vaccine या ड्राइड vaccine, फ्रीज vaccine और ड्राइड vaccine यानी उनको फ्रीज करके रखा जाता है, बट फ्रीजर जो vaccine होती है इनको डायरेक्टली आइस के कांटेक्ट में रखा जाता है, यानी बिल्कुल ही इनके लिए जो टेम्परेचर होता है बहुत कम रखना होता है, ठीक है। तो फ्रीज यानी कि डायरेक्टली कांटेक्ट रखना होता है इनको फ्रीज के साथ या आइस के साथ, ठीक है। तो याद रखिए इस टाइप की जो vaccine है that is opv और मीजल्स टाइप की vaccine है। और opv के अंदर opv को क्या बोलते हैं ये भी आपको एग्जाम में पूछा हुआ है, सेबिन vaccine, और IPV that is Salk vaccine. याद रखिए दोनों के बारे में, opv is Sabin vaccine और आईपीवी यानी inactivated polio vaccine that is Salk vaccine. दोनों आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, ठीक है, दोनों आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। तो अभी अपन पढ़ रहे हैं फ्रीजर vaccine, और फ्रीजर vaccine के अंदर जो vaccine को रखा जाता है वो डायरेक्टली आइस के कांटेक्ट में रखा जाता है। देखिए यहाँ पर लिखा है ऑन आइस, यानी आइस पर रखा जाता है। एग्जाम्पल्स आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, that is opv vaccine और मीजल्स vaccine. याद रहे दोनों क्वेश्चन, दोनों एग्जाम्पल आपको याद रखना है। उसके अलावा जब फ्रीजर यानी आइस के ऊपर रखा जा रहा है vaccine को, यानी फ्रीजर vaccine को आइस के ऊपर कॉन्टेक्ट में रखा हुआ है, तो कितने टेम्परेचर पर ये रहती हैं, तो एवरेजन ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा हुआ है, that is important question in your examination. तो ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा हुआ है कि जो फ्रीजर vaccine है, फ्रीजर vaccine यानी डायरेक्टली कॉन्टेक्ट में रख रहे हैं अपन आइस के, तो उनका टेम्परेचर कितना होगा? तो टेम्परेचर आपको याद रखना है माइनस फिफ्टीन से माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड होता है, यानी माइनस पंद्रह से माइनस बी सॉरी माइनस पंद्रह से माइनस पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर रखते हैं। और एवरेजन आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलता है, एवरेजन आपको दिया हुआ रहता है ऑप्शन में, that is minus twenty degree centigrade, minus twenty degree centigrade आपको याद रखना है। यानी जो फ्रीजर vaccine है कितने टेम्परेचर पर रखी जाती है वो आपको याद रखना है, माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड पर रखी जाती है। और उसके अलावा जो अदर vaccine अपन ने पढ़ी हैं जिनके अंदर फ्रीजर vaccine नहीं है और वो रखी जाती हैं plus two to plus eight degree centigrade पर, यानी अदर सभी वैक्स, अदर सभी जो vaccine होती है वो प्लस दो से लेकर प्लस आठ डिग्री सेल्सियस तक रखी जाती है टेम्परेचर पर। और जो फ्रीजर vaccine है जो कि रखी जाती है माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड पर। और यहाँ पर आपका ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, याद रहे क्वेश्चंस को। तो फ्रेंड्स उम्मीद है ये सारे जो क्वेश्चंस अपने अभी तक अपने डिस्कस किए हैं वो आप सबको समझ आ गए होंगे। Vaccine के रिगार्डिंग हमने डिस्कस किया है, उम्मीद है आप सबको समझ आ गए होंगे। और इसी उम्मीद के साथ आज के सेशन को अपन यहीं पर फिनिश करेंगे। तो इस सेशन में हमने सबसे फर्स्ट वन डिस्कस किया था vaccine क्या है, उसके बाद लाइव vaccine, किल vaccine यानी कि टाइप्स के बारे में अपन डिस्कस किया, उनके बीच डिफरेंस डिस्कस किया। उसके अलावा उसके सब टाइप यानी नो सब टाइप अपन ने डिस्कस किए। और उम्मीद है आप सबको समझ आ गया होगा। इसी उम्मीद के साथ आज के सेशन को यहीं पर फिनिश करते हैं। इसके बाद जो रिमेनिंग पोर्शन है अपन उसको नेक्स्ट सेशन के अंदर लेंगे। बाकी wish you all the best, thank you very much. Video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को subscribe करके Bell icon को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आगे भी आपको इसके रिगार्डिंग नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और आप उनको देख पाएंगे। तो wish you all the best, thank you very much for joining.